हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस बुंदेसलीगा के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा Bayern Munich versus Bayer Leverkusen के बीच। मैच का वेन्यू होगा म्यूनिक, किक ऑफ होगा रात में 12 एम पे। तो बायर्न म्यूनिक आपको बता दूं जर्मन बुंदेसलीगा का बेस्ट क्लब माना जाता है और लगभग हर सीजन बुंदेसलीगा का टाइटल जो है वो बायर्न म्यूनिक ही जीतता है। इनका मैच है बायर लेवरकुसन से, जो कि मेरे अकॉर्डिंग टॉप फाइव क्लब्स के अंडर में काउंट होगा जर्मन बुंदेसलीगा के। फिलहाल इन दोनों ही क्लब्स ने ना अभी ये वाला सीजन उतना up to the mark start नहीं किया है। बायर्न से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन थी, लेकिन अभी तक खरे उस एक्सपेक्टेशन पे नहीं उतरे हैं। सेम गोज विद लेवरकुसन। फिलहाल मैं सबसे पहले आपको एक चीज़ बता दूं, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स होगी वो आपको मिल जाएगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। ऑलमोस्ट सभी फुटबॉल मैचेस मैं इसी Telegram Channel में कवर करता हूँ। 4400 के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा, तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए आप मेरे Telegram Channel से। वापस मैच पे आता हूँ, अब मैं आपको पॉइंट्स टेबल दिखाता हूँ। तो आप देखिए बायर्न अभी फिफ्थ पोजीशन में। जनरली ये टीम हर सीजन बुंदेसलीगा में इस स्टेज तक टॉप में ही रहती है और टाइटल चैलेंज में ही रहती है, लेकिन इस सीजन बायर्न लेवांडोव्स्की के जाने के बाद से थोड़ा बहुत मैं कहूँगा बुंदेसलीगा में जरूर स्ट्रगल कर रही है। फिफ्थ पोजीशन में, साथ में अपने तीन मैच जीती है, तीन ड्रॉ एक लॉस है, बहुत अच्छे उन्नीस गोल मारे, छह गोल कंसीड किए और ट्वेल्व इनके पॉइंट है। तो आज ना जो बायर्न के मैनेजर है नागल्समैन, उन पे भी बहुत ज़्यादा प्रेशर माउंट होने वाला है, because last चार में बायर्न एक भी मैच नहीं जीती है, तीन उनके ड्रॉ और एक लॉस है। तो ये एक तरीके से बायर्न उनके मैनेजर के लिए मस्ट विन मैच भी होने वाला है। और बायर्न के लिए मस्ट विन मैच इसलिए क्योंकि यहाँ भी अगर ये पॉइंट ड्रॉप करते हैं तो जो ये ऊपर की टीम्स है डॉर्टमंड, फ्राइबर्ग, यूनियन बर्लिन, ये सब इनके काफ़ी आगे निकल सकते हैं टाइटल रेस में। तो बायर्न के लिए इंपॉर्टेंट मैच है। अगर मैं आपको लेवरकुसन के स्टैंडिंग दिखाऊं तो लेवरकुसन और नीचे है फिफ्टीन पोजीशन में। इस टीम ने last season number third finish किया था। इस सीजन ये टीम चैंपियंस लीग में भी खेल रही है, लेकिन इस सीजन आप देखिए कितना खराब स्टार्ट इनका भी हुआ है। फिफ्टीन पोजीशन में, साथ में सिर्फ एक मैच जीती है, दो ड्रॉ, चार लॉसेस हैं, सिर्फ नौ गोल मारे, बारह गोल कंसीड किए और फाइव इनके पॉइंट है। तो लेवरकुसन को भी अगर ऊपर के पोजीशंस में फिनिश करना है तो उनके लिए भी ये वाला मैच इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर मैं आपको दोनों टीम्स के लास्ट दो मैचेस दिखाऊं तो बायर्न ने अपने लास्ट दो मैचेस में एक ड्रॉ खेला है और एक उनकी लॉस है। Last to last match Bundesliga में उन्होंने टू टू का ड्रॉ खेला स्टुटगार्ट से। मुसियाला और टेल ने उनकी तरफ से एक एक गोल मारा, अल्फोंसो डेविस और मजरूई का असिस्ट आया था। और जो लास्ट मैच बायर्न खेल के आई है उसमें वो वन नील नैरो मार्जिन से ऑग्सबर्ग से आ रही है बुंदेसलीगा में। वहीं लेवरकुसन के लास्ट दो मैचेस दो ड्रॉज हैं। लास्ट टू लास्ट मैच एक टू टू का ड्रॉ है हर्था बर्लिन से, पैट्रिक शिक और डेमिर बाई ने एक एक गोल मारा, एंड्रिच का असिस्ट था। और लास्ट मैच भी एक वन वन का ड्रॉ है लेवरकुसन से, डेमिर बाई का फिर से गोल आया था और कोसोनो का असिस्ट था। तो दोनों ही टीम्स की रिसेंट फॉर्म भी कोई बहुत ज्यादा खास नहीं है। फिलहाल इस मैच की बात करें ना मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे फेवरेट बायर्न ही होने वाली है, अपने घर में खेल लिया है, लेवरकुसन से बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है क्वालिटी वाइज, तो मैं अभी के लिए स्मॉल लीग में बायर्न को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाला हूँ। बट अगर आप जीएल खेल लेना, कुछ आप एक दो कॉम्बिनेशन में वन नील नैरो लेवरकुसन विक्ट्री और गोललेस ड्रॉ वाले भी ले आना, क्योंकि जीएल में ये सब कॉम्बिनेशन लगा के आप अच्छा कर सकते हैं अगर ये कॉम्बिनेशन वर्क कर जाते हैं। बट फिलहाल के लिए स्मॉल लीग में हम बायर्न को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाले हैं और मैं आज बैक कर रहा हूँ कि बायर्न अच्छे मार्जिन से जीत के वापस कमबैक करेगी। तो डायरेक्ट हम प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे बायर्न म्यूनिक की। तो यहाँ पे मेरे अकॉर्डिंग बायर्न फेवरेट होने वाली है, तो अभी मैं मैक्सिमम प्लेयर स्मॉल लीग में इनके पिक करूंगा, यानी कि मैं सेवन प्लेयर बायर्न के पिक करने वाला हूँ और अपोनेंट के पिक करूंगा सिर्फ फोर प्लेयर। तो बायर्न के लिए लूकास हर्नांडेस और सार इस मैच में बाहर हैं और किंग्सली कोमन भी डाउटफुल होने वाले हैं। तो फिलहाल बायर्न की प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। मैनुअल नॉयर इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर होंगे बेंजामिन पवार्ड, उपामेकानो, डिलीट और अल्फोंसो डेविस। तो फिलहाल अगर किसी एक टीम का क्लीन शीट का मुझे ज्यादा चांस लग रहा है, बायर्न का लग रहा है, लेकिन आप जानते हैं बायर्न हो गया, सिटी हो गया, ये दो तीन ऐसे क्लब्स हैं जिनके मिडफील्ड और अटैक में इतनी ज्यादा क्वालिटी है ना, यहाँ पे हम एक नहीं दो एक्स्ट्रा मिडफील्डर या दो एक्स्ट्रा अटैकर भी ले आ सकते हैं। तो अभी के लिए मैं क्या कर रहा हूँ ना, डिफेंडर में सिर्फ दो ही पिक कर रहा हूँ और मैं पांच अटैकिंग प्लेयर्स के साथ जा रहा हूँ। लेकिन अगर आपको सेफ जाना है आप तब भी बायर्न के तीन डिफेंडर पिक करके चले जाना, लेकिन फिलहाल के लिए मैं दो ही डिफेंडर पिक कर रहा हूँ। अभी मेरी टॉप टू चॉइस है डेविस एंड पवार्ड, इनके फुल बैक्स दोनों बहुत अटैकिंग है, दोनों डिफेंसिव वाइज भी अच्छे हैं। इनफैक्ट डेविस और पवार्ड दोनों ही बॉक्स में रन्स बनाते हैं, डायरेक्ट रन्स, और वहां से गोल असिस्ट भी करने में केपेबल है। तो अभी के लिए मैं डेविस हो गया, पवार्ड हो गया, इन दोनों को श्योरली पिक करने वाला हूँ, दोनों का सिलेक्शन भी अच्छा खासा है। अगर आपको थर्ड डिफेंडर चूज करना है तो यहाँ पे एक फिफ्टी फिफ्टी कॉल रहेगा उपामेकानो और डिलीट में। उपामेकानो डिफेंसिव वाइज मुझे ज्यादा सॉलिड लगते हैं, टैकलिंग इंटरसेप्शन ज्यादा करते हैं, लेकिन डिलीट के पास वो एक्स फैक्टर है ना, ये रैंडम हेडेड गोल बहुत मारते हैं। हमने लास्ट सीजन यूवेंटस में भी देखा है और बायर्न में भी आई थिंक एक आध गोल आ गया है इनका। तो अभी के लिए मैं उपामेकानो और डिलीट में अगर मेरे को डिफेंसिव वाइज किसी के साथ जाना हो मैं उपामेकानो के साथ जाऊंगा। अगर मैं ये एज्यूम करूंगा कि कोई रैंडम हेडेड गोल मार सकता है वो डिलीट होगा, तो यहाँ पे मैं थोड़ा बहुत मतलब प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहा हूँ किसको भी करूँ, लेकिन मैं स्लाइटली शायद डिफेंसिव पॉइंट ऑफ व्यू से उपामेकानो के साथ जाऊंगा अपना थर्ड डिफेंडर। फिलहाल मैं सिर्फ पवार्ड हो गया, डेविस हो गया, इन दोनों ही डिफेंडर को पिक करके चल रहा हूँ। अब बायर्न की मिडफील्ड में किमिक और गोरेस्का खेलते हुए दिखाई देंगे। गोरेस्का अभी के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूँ, ऑल्दो प्लेयर अच्छा है, बॉक्स टू बॉक्स आके रैंडम गोल भी मारता है, डिफेंसिव वर्क भी करता है, लेकिन नागल्समैन ना इनको फुल 90 मिनट रेयरली देते हैं और बहुत ज़्यादा इन पर ट्रस्ट भी नहीं करते हैं। और मेरे को अभी ज़्यादा बेटर ऑप्शन मिल रहा है, इंजरी से भी कम कर रहे हैं, तो मैं अभी के लिए गोरेस्का इग्नोर कर रहा हूँ। लेकिन किमिक मस्ट पिक है, ये वो प्लेयर है जो विदाउट गोल असिस्ट आपको किसी किसी मैच में ना 40 प्लस पॉइंट भी दे देंगे, सारे कॉर्नर किक फ्री किक भी ले लेंगे, तो किमिक मस्ट पिक रहने वाले हैं। अगर आपको इनके कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए कोई भी रिलायबल ऑप्शन नहीं मिल रहा तो किमिक वो ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। ये वो सेफ प्लेयर है जो मैक्सिमम मैचेस में अच्छे पॉइंट विदाउट गोल असिस्ट देते ही देते हैं। साथ में गोल असिस्ट आ गया वो बोनस है, तो मैं किमिक को श्योरली पिक कर रहा हूँ। मैं मुसियाला को श्योरली पिक करूंगा। लेवेंडोस्की के जाने के बाद से इस सीजन सब ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि बायर्न बहुत ज़्यादा गोल वगैरह नहीं स्कोर कर पाएगी, लेकिन मुसियाला, माने, मुलर ये सब आपस में मिलकर गोल्स स्कोर कर रहे हैं। और आप देखिए मुसियाला अभी सरप्राइजिंगली इनके टॉप स्कोरर है बुंदेसलीगा में with four goal and one assist. तो मैं मुसियाला को श्योरली पिक करूंगा, इन फॉर्म है तो किमिक के अलॉन्ग साइड में मुसियाला को पिक कर रहा हूँ। और मेरा थर्ड मस्ट पिक प्लेयर रहेगा सादियो माने। ऑल्दो बहुत ज़्यादा गोल नहीं मारे जितनी एक्सपेक्टेशन थी, स्टिल तीन गोल स्कोर कर चुके हैं। और मैं आपको एक स्टेट बताऊँ तो माने अभी तक ना इनका जो बैन का होम ग्राउंड है अलायंज अरीना, उसमें एक भी गोल मार नहीं पाए, मतलब जितने भी गोल्स उन्होंने मारे सब अवे मारे। आज बैन का होम मैच है, मेरे अकॉर्डिंग आज होम फैंस के अगेंस्ट माने का गोल आ सकता है, मेरे को गट फील कहीं ना कहीं आ रही है, तो मैं माने को भी पिक करके चल रहा हूँ। ऑल्दो माने का इतना खराब सीजन अभी तक नहीं गया है बुंदेसलीगा में, इनके मोस्टली गोल रूल आउट हो गए ऑफसाइड की वजह से, नहीं तो इनके अभी गोल काफी ज्यादा रहते। तो फिलहाल मैं अभी के लिए माने पिक कर रहा हूँ, मैं मुसियाला पिक कर रहा हूँ और मैं किमिक को पिक कर रहा हूँ। अब मैंने जैसे आपको बताया था मैं डिफेंडर दो ही पिक कर रहा हूँ और मैं पांच अटैकिंग प्लेयर ले रहा हूँ, तो मैं अभी के लिए साने और मुलर इन दोनों को ही पिक करके चल रहा हूँ। लेकिन ये दोनों ना इस सीजन बहुत ज्यादा इनकंसिस्टेंट नजर आए। साने एक मैच में अच्छा कर रहे हैं, उसके बाद फ्लॉप रह रहे हैं, फिर अच्छा कर रहे हैं। ऑल्दो साने के पास बहुत ज्यादा क्वालिटी है, हम अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। इनने बारसा के अगेंस्ट यूसीएल में भी गोल मारा था लास्ट टू लास्ट वीक, तो साने बड़ा प्लेयर है, इस वजह से मैं पिक कर रहा हूँ। और थॉमस मुलर ने इस सीजन काफी डिसअपॉइंट किया। अगर मैं आपको स्टेट दिखाऊं तो थॉमस मुलर ने अभी तक सिर्फ एक गोल दो असिस्ट किए, बहुत बड़ा नाम है। पिछले सीजन तक ये बहुत ज्यादा असिस्ट प्रोवाइड करते थे लेवेंडोस्की को। I think एक ये भी रीजन रहा लेवेंडोस्की के जाने से कहीं ना कहीं मुलर का गेम उतना टू द मार्क नजर नहीं आ रहा है, बट स्टिल मुलर भी बड़ा प्लेयर है, जिस दिन दिनों का इजीली एक दो गोल एक दो असिस्ट कर देगा। तो मैं अभी के लिए साने और मुलर दोनों को पिक करके चल रहा हूँ। बट अगर आप बायर्न का थर्ड डिफेंडर पिक कर रहे हो उपामेकानो या डिलीट में किसी एक को, उस केस में यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग कॉल लेना, साने या मुलर में आप किसी एक को ड्रॉप करके वो थर्ड डिफेंडर पिक कर सकते हैं। बट फिलहाल यहाँ पे एक ट्रिकी कॉल रहेगा, शायद मैं मुलर को आज सेक्रीफाइस करूँ अगर मेरे को थर्ड डिफेंडर चूज करना हुआ। लेकिन अभी के लिए जैसा मैंने आपको बताया, मैं पीछे से दो डिफेंडर पवार्ड और डेविस और ये पांचों अटैकिंग प्लेयर किमिक हो गए, माने हो गए, मुसियाला हो गए, मुलर हो गए, साने हो गए, इन सबको पिक करके चल रहा हूँ। बाकी पेनाल्टी अभी तक इनकी एक हुई थी वो माने ने ली थी, तो हम ये एज्यूम कर रहे हैं कि माने इनके पेनाल्टी टेकर होने वाले हैं। तो फिलहाल ये बायर्न की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीजें मैंने यहाँ से भी आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। बाकी ये आप देखिए बायर्न के सीजन के स्टेट है बुंदेसलीगा के, ये स्टेट देख के आपको टीम क्रिएट करने में हेल्प मिल जाएगी, तो आप ये स्टेट देख सकते हैं। डायरेक्ट हम अपोनेंट पे आते हैं, उससे पहले मैं एक बार फिर से रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए आपको ज्वाइन करना होगा हमारे Telegram Channel से। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। फोर्टी फोर हंड्रेड के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा, तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए आप मेरे Telegram Channel से। अब हम बात करते हैं लेवरकुसन की, तो एडली, बेलारावी, पेलासियस और फ्लोरियान विर्ट्ज इस मैच में बाहर हैं, तो इनकी प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। रिडेकी इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि बायर्न बहुत अटैक करती है, तो ये हमें अच्छे खासे सेव्स करके दे सकते हैं। गोलकीपर जो है मैं इनका रिडेकी को ही पिक करके चल रहा हूँ।
चार इनके डिफेंडर होंगे, कोसोनो, टा, टप्सोबा और हिनकेपी। इसके अलावा जो इनका राइट विंग बैक या राइट विंगर होगा फ्रिम्पोंग, ये पाँच प्लेयर आपको मिल जाएँगे फैंटेसी प्लेटफॉर्म में डिफेंस सेक्शन में। अगर मैं बायर्न के सिर्फ़ दो ही डिफेंडर पिक करता हूँ ना, तो मैं यहाँ से एक मैंडेटरी डिफेंडर मुझे पिक करना पड़ेगा, क्योंकि आप जानते हैं डिफेंस सेक्शन में मैं तीन प्लेयर ले जाने पड़ते हैं। तो अभी मैं बायर्न के दो ही डिफेंडर ले आ रहा हूँ, तो मैं एक ना एक डिफेंडर यहाँ से ले जाऊँगा। फिलहाल इनके डिफेंस में मेरी टॉप टू चॉइस है फ्रिम्पोंग एंड हिंकेपी। फ्रिम्पोंग थोड़ा एडवांस रोल में खेल रहे हैं, इस वजह से मेरे अकॉर्डिंग ज़्यादा इफेक्टिव हो सकते हैं, ज़्यादा गोल असिस्ट करने में केपेबल हैं और ये इनका सीजन भी अच्छा जा रहा है, दो गोल ये ऑलरेडी स्कोर कर चुके हैं। तो अभी के लिए मैं फ्रिम्पोंग के साथ जा रहा हूँ और इनके साथ एडवांटेज क्या है, ये डिफेंसिव पॉइंट भी देंगे और क्लीन शीट हो गई प्लस ट्वेंटी उसके भी देंगे। इसके अलावा एडवांस एरिया में खेल रहे हैं तो काउंटर अटैक में बायर्न को हिट भी कर सकते हैं। तो अभी के लिए मैं फ्रिम्पोंग के साथ जा रहा हूँ, लेकिन अगर आपको लगता है फ्रिम्पोंग का दिन अच्छा नहीं जाएगा, अच्छा नहीं कर पाएंगे, तो हिंकेपी भी आपके लिए एक ऑप्शन हो सकते हैं। ये भी डिफेंसिव वाइज अच्छे हैं और ये ओकेजनली असिस्ट भी प्रोवाइड कर सकते हैं। बाकी टाट अपसोवा हेडर में तो सॉलिड है, लेकिन अभी बायर्न फेवरेट है, तो हम सिर्फ एक ही डिफेंडर यहाँ से पिक करेंगे, वो मेरी चॉइस है फ्रिम्पोंग। बाकी मैंने बता दिया आपको, अगर दो चूज करने तो हिंकेपी को ऐड कर लेना, नहीं तो फ्रिम्पोंग के बदले आप हिंकेपी के साथ भी जा सकते हैं। एंड्रीज और डेमिर भाई सेंट्रल मिडफील्ड में खेलेंगे। एंड्रीज एक प्रॉपर डिफेंसिव माइंडेड प्लेयर है। इन केस अगर आपको लगता है कोई अटैकर फ्लॉप जाएगा तो एक ऑप्शन हो सकता है, लेकिन मैंने पिक नहीं किया। मैं डेमिर भाई को श्योरली पिक करूंगा। मेरे अकॉर्डिंग इनका one of the best midfielder है। सारे कॉर्नर किक, फ्री किक सब चीज डेमिर भाई लेते हैं और रिसेंट फॉर्म बहुत ज्यादा अच्छी है। पिछले तीन लगातार मैचेस में गोल मार के आए हैं और अभी इनके टॉप स्कोरर हैं, तो मैं डेमिर भाई को श्योरली पिक करने वाला हूँ और इनका सिलेक्शन भी काफी ज्यादा हाई है। बट एक चीज इनके अगेंस्ट आती है, ये हर मैच में 60 से 70 मिनट के आसपास सब्स्टिट्यूट होते हैं, ये चीज है, लेकिन अभी के लिए सेव ऑप्शन रहेंगे तो मैं पिक करके चल रहा हूँ। अब मैं फॉरवर्ड से पैट्रिक शिक को भी श्योरली पिक करूंगा। इनका टेलिस्मैन है, लास्ट सीजन इन्होंने 25 प्लस गोल मारे थे, ऑल्दो ये सीजन अभी तक अप टू द मार्क नहीं गया, इसी वजह से थोड़ा बहुत बायर्न सॉरी लेवरकुसेन स्ट्रगल कर रही है, क्योंकि सिक उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है, सिर्फ दो गोल मारे हैं, लेकिन बड़ा स्ट्राइकर है, बड़े मैच में स्कोर कर सकता है, तो मैं सिक को पिक करके चल रहा हूँ। और दूसरी चीज, ये इनके पेनल्टी टेकर भी है, इस वजह से पैट्रिक शिक और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब हमारे पास हडसन ओडोई भी फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है, आप जानते होंगे चेल्सी से यहाँ लोन में है, अच्छा प्लेयर है, स्किल्स वगैरह अच्छी है, गोल असिस्ट कर सकता है, लेकिन फॉरवर्ड में ऑलरेडी पैट्रिक शिक हो गए, सादियो माने हो गए और मुलर हो गए, उन तीनों को पिक कर रहा हूँ, तो मेरे पास हडसन ओडोई के लिए स्पॉट ही नहीं है, तो आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। इन केस कोई मुलर ड्रॉप कर रहा है तब आप हडसन ओडोई को अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए मैंने पिक नहीं किया। अब एक प्लेयर है डियाबी नाम का, डियाबी का भी पिछला सीजन बहुत अच्छा गया था, बहुत इन्होंने गोल असिस्ट किए थे यहाँ पे लेवरकुसन के लिए, आई थिंक 10-11 गोल और 10-11 ही असिस्ट प्रोवाइड किए थे, लेकिन ये वाला सीजन अभी तक जो है डियाबी का अच्छा नहीं गया, इन्होंने भी सिर्फ एक असिस्ट प्रोवाइड किया है। तो अभी के लिए वैसे तो मैंने पिक नहीं किया, लेकिन अगर आप बायर्न के तीन डिफेंडर पिक कर रहे हैं और अगर आप फ्रिम्पोंग पिक नहीं कर रहे ना, तो आप मिडफील्ड में श्योरली डियाबी को अपनी टीम में एडजस्ट कर सकते हैं, ये बंदा कैपेबल है गोल असिस्ट करने में, लेकिन अभी के लिए मैंने इनको पिक नहीं किया बिकॉज मैं एडजस्ट नहीं कर पाया। तो ये बायर लेवरकुसन की प्रोबेबल इलेवन थी, यहाँ से भी मैंने आपको लगभग सभी चीजें डिटेल में एक्सप्लेन कर दी।
पेनाल्टी इनके शिक लेंगे और ये मैंने अभी तक के इनके सीजन के बुंदेसलीगा के स्टेट लिखे हैं, आप ये स्टेट देख लेना, टीम क्रिएट करने में हेल्प मिल जाएगी। अभी जो मेरी prediction है, मैं एक नैरो टू वन बायर्न विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ, दूसरी मेरी एक वन वन ड्रॉ है, लेकिन ये टू नील बायर्न भी हो सकता है। तो फेवरेट यहाँ पे बायर्न है। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने हिरडे के लिए है जो लेवरकुसन के है। मैंने अभी बायर्न के दो defender full back Alphonso Davies और पवार्ड लिए और एक डिफेंडर मैंने यहाँ से फ्रिम्पोंग ले लिया। अगर आपको फ्रिम्पोंग पिक नहीं करना है तो मैंने बता दिया आप लेवरकुसन के लेफ्ट बैक हिंकेपी के साथ जा सकते हैं। बाकी मैंने मिडफील्ड में किमिक, मुसियाला और साने लिए हैं। फॉरवर्ड में मैंने माने और मुलर लिया है। यहाँ मैंने पैट्रिक शिक और डेमिर बाई को पिक किया है। अब अगर आपको लग रहा है मुलर या साने में कोई एक फ्लॉप जाएगा, मान लीजिए आप एज्यूम कर रहे हैं मुलर फ्लॉप जाएगा, मुलर हटा के आप थर्ड डिफेंडर उपामेकानो या डिलीट में अपने अकॉर्डिंग पिक कर सकते हैं। बाकी आपको लग रहा है साने फ्लॉप जाएगा तो आप साने हटा के बायर्न का जो थर्ड डिफेंडर है उसके साथ जा सकते हैं। अगर उस केस में आप थर्ड डिफेंडर बायर्न का पिक कर रहे हैं तो आप फ्रिम्पोंग हटा के यहाँ पे मूसा डियाबी को भी पिक कर सकते हैं। ऑल्दो ये सीजन थोड़े आउट ऑफ फॉर्म नजर आए हैं, लेकिन प्लेयर बहुत बड़ा है, गोल असिस्ट कर सकता है। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। हाँ, कैप्टन वाइस कैप्टनसी हम बायर्न को ही बैक करें ना, तो सबसे रिलायबल और सेफ अगर आपको जाना है ना, आप किमिक को दे सकते हैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी। फिलहाल के लिए मेरे को कहीं ना कहीं गट फील आ रहा माने का दिन अच्छा जा सकता है। अभी के लिए मैंने कैप्टनसी माने को दी है और वाइस कैप्टन में सेफ किमिक के साथ जा रहा हूँ। वैसे मुसियाला भी वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी के टॉप ऑप्शन है। इस सीजन ये बुंदेसलीगा में बायर्न के टॉप स्कोरर है विद फोर गोल्स। या आपको लग रहा है मुलर साने में कोई गोल असिस्ट करेगा, आप उनको भी एनी डे वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। मेरी अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना पड़ेगा हमारे Telegram Channel से। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।